जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं SSC GD constable 2022-23 का परीक्षा पैटर्न में जो बदलाव किया गया है। दोस्तों, यहाँ पे इतना बड़ा बदलाव किया गया है कि सिलेक्शन अब आसान नहीं रहा है। सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, सिलेबस क्या है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या है और क्या-क्या बदलाव किए गए हैं, चेंजेस क्या-क्या किए, किए गए हैं, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। SSC GD की पल पल की अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको एकदम सही और सटीक जानकारी हमेशा मिलती रहेगी। अब यहाँ पे सबसे पहले आप देखेंगे सीबीई यानी कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा और जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। और यहाँ पे अब आपसे 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और एक क्वेश्चन 2 नंबर का होगा। पहले क्या होता था, अभी जो हाल ही में वैकेंसी आई थी उसमें 100 क्वेश्चन पूछे जाते थे, एक क्वेश्चन एक नंबर का होता था। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन एक नंबर का नहीं, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन 2 नंबर का होगा। और अभी क्या था कि आपसे 100 क्वेश्चन पूछे जाते थे, लेकिन अब केवल आपसे 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्या-क्या सब्जेक्ट है, सिलेबस क्या है वो देख लीजिए। यहाँ पे इंटेलिजेंस रीजनिंग है, जीके नॉलेज है और यहाँ पे करंट अफेयर का भी पोर्शन है जहाँ पे आप जनरल अवेयरनेस को देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे मैथमेटिक्स और हिंदी या इंग्लिश में से आपको कोई एक सब्जेक्ट यहाँ पे जो है सेलेक्ट करना होगा। आप जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे ये आपको सेलेक्ट करना होता है। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि नंबर ऑफ क्वेश्चन टोटल जो यहाँ पे क्वेश्चन है वो 20-20 दिए गए हैं चारों के, और यहाँ पे जो नंबर है वो 40-40 दिए गए हैं। तो यानी कि अब आपसे 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 160 नंबर के होने वाले हैं। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि यहाँ पे टाइम में 30 मिनट का जो है कम किया गया है, यानी कि टाइम पहले आपको 1.5 घंटे का समय दिया जाता था, अब आपको यहाँ पे केवल 60 मिनट का समय दिया जाएगा। और ऐसा केवल इसलिए किया गया है कि कंपटीशन कम हो सके, क्योंकि यहाँ पे केवल 20 क्वेश्चन घटाए हैं और टाइम यहाँ पे 30 मिनट कम कर दिया है। और जो निगेटिव मार्किंग है वो आपको सबसे पहले बता देता हूँ, 0.5 की निगेटिव मार्किंग होने वाली है। तो कह सकते हैं कि साफ साफ वन बाई फोर की यहाँ पे निगेटिव मार्किंग है। निगेटिव मार्किंग में कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है, क्योंकि पहले 0.25 लिख के आता था, क्योंकि पहले एक क्वेश्चन जो है एक नंबर का होता था, लेकिन अब यहाँ पे 0.5 इसलिए लिख के आया है क्योंकि अब एक क्वेश्चन जो है वो 2 नंबर का हो चुका है। तो वन बाई फोर की ही यहाँ पे निगेटिव मार्किंग होने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका एग्ज़ाम पैटर्न जो है वो पूरी तरह से बदल चुका है। फिलहाल अगर इसके अलावा आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.